हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher exam में। दोस्तों मैं फिर हाजिर हूँ एक और नई क्लास के साथ। दोस्तों आज हम chemistry के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये हमारी क्लास सेकेंड है। अगर आपने अभी तक हमारी क्लास फर्स्ट का वीडियो नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके फर्स्ट क्लास देख सकते हैं। दोस्तों चलते हैं अपने क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन पर चलने से पहले दोस्तों ये अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करके हमें आप बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसे आप ज्वाइन कर लीजिए, जहां से आपको इस क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएगी और जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप हमारे चैनल से जुड़ के हायर एजुकेशन से रिलेटेड एडमिशन, स्कॉलरशिप और फेलोशिप की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और अपने भविष्य को सुनहरा बना सकते हैं। दोस्तों चलते हैं अपने क्वेश्चंस पर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी सिक्स है। मैंने आपसे पिछली क्लास में पूछा था यही क्वेश्चन कि सबसे हल्का तत्व कौन सा है। तो दोस्तों आप बताइए इसमें से सही आंसर क्या होगा। बहुत सारे दोस्तों ने हमारे इसका सही जवाब दिया था, लेकिन जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन लोगों को मैं बता दे रहा हूँ इसका जो सही आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर सी। सबसे हल्का तत्व जो दोस्तों है वो होगा हाइड्रोजन। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। जिन लोगों को नहीं पता था तो उनको मैं बता दूँ, वो अपने नोट डाउन कर लें। इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी हाइड्रोजन। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि आर्सेनिक व एंटीमनी किस तरह के तत्व हैं। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। ए धातु हैं कि बी उपधातु हैं, सी अधात्विक हैं या डी इनमें से कोई नहीं। बताइए इसमें आर्सेनिक व एंटीमनी किस तरह के तत्व होते हैं। बताइए आप, आपके ऑप्शन ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर होगा आपका बी उपधातु है। ये जो आर्सेनिक व एंटीमनी है वो एक उपधातु है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों हम आपके क्वेश्चंस के दौरान सिर्फ पाँच सेकंड का टाइम देंगे। इसमें आपको अपने क्वेश्चंस का आंसर सोच लेना है और अपने कॉपी में नोट डाउन कर लेना है और आपको बाद को हमें कमेंट में बताना है कि आपके 25 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। ठीक है दोस्तों, फिर चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि तत्व के वह छोटे से छोटे कण जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता, उसे हम क्या कहते हैं। आपके ऑप्शन है ए परमाणु, बी अणु कहेंगे या सी परमाणु भार कहेंगे या डी अणुभार कहेंगे। तो बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तत्व के बाद छोटे से छोटे कण जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता, उसे हम क्या कहते हैं। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए परमाणु, उसे हम परमाणु कहते हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि विश्व का प्रत्येक पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, इसे किसने कहा है? डाल्टन ने कहा है, एंडरसन ने कहा है, आइंस्टीन ने कहा है या कणाद ने कहा है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। विश्व का प्रत्येक पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना है या किसने कहा है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। ए बी सी डी में सही बताइए इसमें क्या होगा दोस्तों।
तो दोस्तों जो उनतीस का सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा डी, कणाद ने इसे कहा है। विश्व का प्रत्येक पदार्थ जो सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है उसे कणाद ने कहा है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि सबसे हल्की धातु कौन सी होती है। आपके ऑप्शन है ओस्मियम, बी सोना, सी चांदी या डी लिथियम। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। दोस्तों सबसे हल्की धातु कौन सी है बताइए। दोस्तों आप हमें कमेंट में भी बता सकते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा। ए बी सी डी में सही बताइए इसमें क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा डी लिथियम। जो लिथियम दोस्तों है वह सबसे हल्की धातु होती है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि सबसे भारी धातु कौन सी होती है। ऑप्शन ए है लिथियम, एल्युमिनियम, ओस्मियम या लोहा। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। अभी आपने बताई थी हल्की धातु, अब बता, आपको बताना है कि सबसे भारी भारी धातु कौन सी होती है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। लिथियम होगा कि एल्युमिनियम होगा कि ओस्मियम होगा या फिर लोहा होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी ओस्मियम। ओस्मियम जो होती है दोस्तों वह सबसे भारी धातु होती है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है तत्व तथा यौगिक का वह छो, वह छोटे से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है रह सकता है उसे क्या कहते हैं। आपके ऑप्शन है अणुभार कहेंगे या अणु कहेंगे या परमाणु भार कहेंगे या परमाणु कहेंगे। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तत्व तथा यौगिक का वह छोटे से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है, बताइए उसे क्या कहते हैं। अणुभार कहते हैं या अणु कहते हैं या परमाणु भार कहेंगे या परमाणु कहेंगे। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हम आपको बता दें ऑप्शन नंबर बी होगा, अणु से हम कहते हैं। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक कौन सी धातु है। चांदी है, सोना है, एल्युमिनियम है या लोहा है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। ये विद्युत धारा का सबसे अच्छा चालक होता है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। चांदी होगी, सोना होगा, एल्युमिनियम होगा या फिर लोहा होगा। ये क्वेश्चन दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, मतलब आप कह सकते हैं कि लगभग छः सात बार पूछा गया है क्वेश्चन। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए, चांदी। विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक जो है वो चांदी होती है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत किसने दिया है। आपके ऑप्शन है A J J Thomson, B Rutherford, C Dalton या डी आइंस्टीन। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। किसने पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत दिया है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों। ए सही होगा या बी सही होगा या सी सही होगा या आइंस्टीन, डी सही होगा। बताइए। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी डाल्टन। डाल्टन ने पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि निम्न में से सर्वाधिक आघात वर्धनीय धातु कौन सी है।
बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? सर्वाधिक आघात वर्धनीय धातु कौन सी है? लोहा व एल्युमिनियम है, जिंक व कॉपर है, सोना व चांदी है या लिथियम और ओस्मियम है? बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? सर्वाधिक आघात वर्धनीय धातु कौन सी है? बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी, सोना और चांदी। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है निम्न में से बोसान का संबंध किससे है? आपके ऑप्शन है ए सत्येंद्र नाथ बासु और Einstein, option B Dalton, B Ruther C Rutherford या डी एंडरसन। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? ए होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा? बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? दोस्तों आप हमारे चैनल से जुड़ करके स्पेशली सुपर टेट, टेट और यूपी टेट एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। और मैं आपसे वादा करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल से रेगुलर जुड़े रहेंगे तो आपका टेट और सुपर टेट, टेट और आने वाला सुपर टेट और सी टेट एग्ज़ाम जरूर आप क्वालिफाई फर्स्ट अटेम्प्ट में ही कर लेंगे। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए सत्येंद्र नाथ वासु और आइंस्टीन। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है किसी तत्व का सर्वाधिक अभिलाक्षणिक गुणधर्म से पता चलता है, मतलब क्या पता चलता है? किसी तत्व का सर्वाधिक अभिलाक्षणिक गुणधर्म से क्या पता चलता है आपको बताना है। परमाणु भार पता चलता है, अणुभार पता चलता है, मोल धारणा पता चलता है या परमाणु क्रमांक पता चलता है। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? क्या पता चलेगा? ए सही है कि बी सही है, सी सही है, डी सही है? बताइए दोस्तों इसका सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, परमाणु क्रमांक। ऑप्शन नंबर डी परमाणु क्रमांक। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि धातुओं का पारा में घोल क्या कहलाता है। आपके ऑप्शन है ए अम्लीय होगा या बी अमलगम कहलाएगा या सी क्षारीय कहलाएगा या डी लवणीय कहलाएगा। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? धातुओं का पारा में घोल क्या कहलाता है? अम्लीय कहलाएगा, बी अमलगम या क्षारीय या लवणीय। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? बताइए दोस्तों ए सही होगा या बी सही होगा या डी सी सही होगा या डी। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन सही होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, इसे हम अमलगम कहते हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कितने प्रकार की क्वांटम संख्या होती है। आपको बताना है कि जो क्वांटम संख्या होती है वह कितने प्रकार की होती है, चार, पाँच, तीन या दो। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? थर्टी नाइन का सही ऑप्शन दोस्तों बताइए क्या होगा? क्वांटम संख्या की संख्या होती है कितने प्रकार की होती है? चार होगी, पाँच होगी, तीन होगी या दो होगी। तो दोस्तों जो थर्टी नाइन का सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए चार। जो क्वांटम संख्या होती है वो चार प्रकार की होती है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि चक्रण क्वांटम संख्या में कितने मान होते हैं। आपके ऑप्शन है पाँच होते हैं, चार होते हैं, दो होते हैं, छः होते हैं। बताइए सही ऑप्शन क्या होगा? चक्रण क्वांटम संख्या में कितने मान होते हैं? पाँच होंगे, चार होंगे, दो होंगे, छः होंगे। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों जो इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी दो। जो चक्रण क्वांटम संख्या जो होती है उसके मान दो होते हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि जब किसी तत्व के परमाणु की एक से ज़्यादा द्रव्यमान संख्या होती है तो उसे क्या कहते हैं?
जब किसी तत्व के परमाणु की एक से ज़्यादा द्रव्यमान संख्या होती है तो उसे हम क्या कहेंगे बताइए? आइसोबोर, आइसोबार कहेंगे, परमाणु भार कहेंगे, आइसोटोप कहेंगे, अणुभार कहेंगे। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? बताइए दोस्तों फोर्टी वन का सही ऑप्शन क्या होगा? ए होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा? बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन होगा, नंबर होगा आइसोटोप, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि निम्न में से चमक वाली अधातु कौन सी है। आपको बताना है दोस्तों निम्न में से चमक वाली अधातु कौन सी है। अधातु पूछा जा रहा है, कंफ्यूजन मत होइएगा। आपके ऑप्शन है ए हीरा है, बी लोहा है, सी एल्युमिनियम है या डी इनमें से कोई नहीं है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? निम्न में से चमक वाली अधातु कौन सी है? हीरा, लोहा, एल्युमिनियम। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप इसका सही ऑप्शन दे सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए हीरा। जो दोस्तों चमक वाली अधातु है वो हीरा है। हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि 43 नंबर क्वेश्चन है हमारा, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? आपके ऑप्शन है Anderson, option B de Broglie, option C Boson या ऑप्शन डी आइंस्टीन। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? Option A B C D में सही बताइए इसमें कौन सा सही ऑप्शन होगा? बताइए दोस्तों इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति खोज किसने की थी? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा, इसका जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर होगा बी डी ब्रोगली। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि निम्न में से पॉजिट्रॉन की खोज किसने की? आपके ऑप्शन है A Anderson, B de Broglie, C Hans Geiger, D Einstein. बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? एंडरसन ने की, डी ब्रोगली ने की, हैंस ने की या आइंस्टीन ने की? बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? बताइए दोस्तों इसका सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए एंडरसन। एंडरसन ने पॉजिट्रॉन की खोज की थी। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है ए परमाणु भार कहेंगे, बी क्वांटम संख्या कहेंगे, सी अणुभार कहेंगे या डी परमाणु क्रमांक कहेंगे। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को क्या कहा जाता है? आपको बताना है। आपके ऑप्शन ए आपके सामने है ए बी सी डी में। बताइए सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा डी परमाणु क्रमांक। इसे हम परमाणु क्रमांक कहेंगे। चलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि अधातु के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है। आपके ऑप्शन है ए अम्लीय होगी, बी क्षारीय होगी, सी लवणीय होगी या डी इनमें से कोई नहीं। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? अधातु के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय, क्षारीय या लवणीय या इनमें से कोई नहीं। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए अम्लीय। जो धातुओं की ऑक्साइड होते हैं उनकी अधातुओं के ऑक्साइड जो की प्रकृति जो दोस्तों होती है वो अम्लीय होती है।
चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है क्वांटम यांत्रिकी का मूल समीकरण किसने प्रतिपादित किया था। आपके ऑप्शन है A Anderson, option B de Broglie, option C Schrodinger, option D Rutherford. बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। क्वांटम यांत्रिकी का मूल समीकरण किसने प्रतिपादित किया था? एंडरसन ने, डी ब्रोगली ने, श्रोडिंजर डिंजर ने या डी रदरफोर्ड ने। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी श्रोडिंजर। श्रोडिंजर ने यांत्रिकी का मूल समीकरण का क्वांटम का जो समीकरण था उसको प्रतिपादित किया था। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन जब तक युग्मित नहीं होते तब तक कि रिक्त कक्षक प्राय मतलब अवेलेबल हैं, अर्थात जब तक संभव है इलेक्ट्रॉन अयुग्मित रहते हैं। यह कौन सा नियम है? आप दोस्तों पहले अच्छे से पढ़ लीजिएगा, फिर आप इसका जवाब दीजिएगा कि इलेक्ट्रॉन जब तक युग्मित नहीं होते जब तक कि रिक्त कक्षक प्राय अवेलेबल है, अर्थात जब तक संभव है इलेक्ट्रॉन अयुग्मित रहते हैं। इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं रहे होंगे जब तक रिक्त कक्षक प्राय अवेलेबल है, अर्थात जब तक संभव है इलेक्ट्रॉन अयुग्मित रहते हैं। यह कौन सा नियम है बताइए। आपके ऑप्शन है हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम है, ऑप्शन बी हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का नियम है, ऑप्शन सी पाउली का अपवर्जन नियम है या ऑप्शन डी ऑफ बाउ नियम है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है कि परमाणु में परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम संख्याओं का मान समान नहीं हो सकता, अतः यदि दो इलेक्ट्रॉन के एन, एल और एम के मान एक ही हों तो उनका चक्रण विपरीत होगा। यह कौन सा नियम है? दोस्तों आप इसे सही से पॉज करके पढ़ लीजिए, मैं आपको रिपीट किए दे रहा हूँ क्वेश्चन के। परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम संख्याओं का मान समान नहीं हो सकता, अतः यदि दो इलेक्ट्रॉनों के मान के एन, एल और एम के मान एक ही हों तो उनका चक्रण विपरीत होगा। यह कौन सा नियम है? ऑप्शन ए हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का नियम, ऑप्शन बी पाउली का अपवर्जन नियम, ऑप्शन सी ऑफबाउ का नियम या ऑप्शन डी हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। बताइए इसमें ए सही होगा या बी सही होगा या सी सही होगा या डी होगा। बताइए दोस्तों इसका सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी पाउली का अपवर्जन नियम। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आपको बताना है किसी कण की स्थिति और वेग का एक साथ यथार्थ निर्धारण असंभव है। आपके ऑप्शन है ए हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का नियम, ऑप्शन बी हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम, ऑप्शन सी पाउली का अपवर्जन नियम, ऑप्शन डी ऑफबाउ नियम। किसी कण के स्थिति और वेग का एक साथ यथार्थ निर्धारण असंभव है, एक नियम है। ये आप बताइए किसको फॉलो करता है, हाइजेनबर्ग के या हुंड के या पाउली के या ऑफबाउ के। तो बताइए दोस्तों इसका सही ऑप्शन क्या होगा।
तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का नियम। दोस्तों चलते हैं अपने इस वीडियो के होमवर्क क्वेश्चन पर। दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपके लिए होमवर्क दिए जा रहा हूँ, इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में देना है। आपका क्वेश्चन है, धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? आपको बताना है कि धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय होगी, क्षारीय होगी, लवणीय होगी या इनमें से कोई नहीं। मैंने अधातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति आपसे पिछले क्वेश्चन में पूछी थी, इसी वीडियो के पीछे क्वेश्चन में मैंने पूछा था, तो आप उसका आंसर इसमें मत दीजिएगा। वहाँ पे मैंने अधातु पूछा था, यहाँ पे मैंने धातुओं की ऑक्साइड की प्रकृति मैंने पूछी है कैसी होती है। दोस्तों अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपके 25 में से chemistry का आप कितना ज्ञान रखते हैं और आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। दोस्तों ऐसे ही video हम आपके लिए लाते रहते हैं और आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को और मजबूत बनाते रहते हैं। दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। video देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।